और इसी बीच एक बेहद महत्वपूर्ण जानकारी आ गई इस वक्त की। बेहद महत्वपूर्ण खबर से आपको मुखातिब करा देते हैं जो इस वक्त पंजाब से आ रही, जहां पंजाब में PM Modi की सुरक्षा में चूक देखी गई है। यहां आपको बता दें कि 15 से 20 मिनट फ्लाईओवर पर पीएम का काफिला रुका रहा। गृह मंत्रालय ने पंजाब सरकार से रिपोर्ट मांगी है इसको लेकर बड़ी जानकारी। सुरक्षा चूक के चलते फिरोजपुर में पीएम की रैली को भी रद्द कर दिया गया है। हार के डर से कांग्रेस ने रैली में बाधा डाली है, ये कहा है जेपी नड्डा ने। तो इस चूक के बाद से जेपी नड्डा ने अब बयान भी दिया है और कहा है कि हार का डर है कांग्रेस को, इसीलिए बाधा डाली गई है। बड़ी जानकारी, 15 से 20 मिनट फ्लाईओवर पर पीएम के काफिले को इंतजार करना पड़ा। गृह मंत्रालय ने अब पंजाब सरकार से रिपोर्ट मांगी है। बड़ी जानकारी है इस वक्त की, सुरक्षा चूक के चलते फिरोजपुर में पीएम की रैली, रैली को रद्द करना पड़ा है। और इसके बाद से जेपी नड्डा ने कहा है कि हार के डर से कांग्रेस ने रैली में बाधा डाली है। तो बड़ी जानकारी है क्योंकि पीएम की सुरक्षा बेहद जरूरी होती है और ऐसे में 20 मिनट अगर PM Modi के काफिले को कहीं इंतजार करना पड़ जाता है तो ये बड़ी बात है। यहां आपको बता दें कि 15 से 20 मिनट फ्लाईओवर पे पीएम के काफिले को इंतजार करना पड़ा और इसे सुरक्षा में चूक ना कहा जाए तो फिर क्या कहा जाए। और ऐसे में अब जेपी नड्डा ने भी कहा है कि हार के डर से कांग्रेस ने रैली में बाधा डाली है। बेहद ही महत्वपूर्ण खबर है इस वक्त की। यहां आपको बता दें कि जानकारी पंजाब से आ रही है, जहां PM Modi की सुरक्षा में चूक देखी गई है। 15 से 20 मिनट फ्लाईओवर पर पीएम के काफिले को इंतजार करना पड़ा। और यहां आपको बता दें कि अब गृह मंत्रालय ने पंजाब सरकार से रिपोर्ट मांगी है। और इसके साथ ही फिरोजपुर में पीएम की रैली होनी थी, लेकिन फिरोजपुर में होने वाली इस रैली को रद्द कर दिया है। और इसके साथ ही अब जेपी नड्डा का भी बयान निकलकर सामने आ गया है। उन्होंने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा है कि कांग्रेस को डर है, इसीलिए पीएम की रैली में बाधा डाली गई है, जिस वजह से 15 से 20 मिनट फ्लाईओवर पर पीएम के काफिले को इंतजार करना पड़ा और इसकी वजह से ही फिरोजपुर में जो रैली आज PM Modi की होनी थी उसे रद्द कर देना पड़ा। तो सुरक्षा चूक के चलते फिरोजपुर में PM Modi की इस रैली को रद्द करना पड़ा है। बड़ी जानकारी है इस वक्त की, बेहद ही महत्वपूर्ण खबर है। यानी PM Modi का पंजाब दौरा पूरी तरीके से रद्द कर दिया गया है। सुरक्षा कारणों की वजह से ये फिरोजपुर रैली जो है वो रद्द कर दी गई है और कहा जा सकता है इसे कि पंजाब में PM Modi की सुरक्षा में चूक देखी गई है। 15 से 20 मिनट फ्लाईओवर पर पीएम के काफिले को इंतजार करना पड़ा, जिसके बाद से अब गृह मंत्रालय ने पंजाब सरकार से रिपोर्ट मांगी है इसको लेकर कि आखिर क्या कारण रहे कि जिसकी वजह से 15 से 20 मिनट, जो कि पीएम के लिए, देश के प्रधानमंत्री के लिए बड़ी बात है, उनकी, उनके काफिले को फ्लाईओवर पर इंतजार करना पड़ा है। तो यहां आपको बता दें कि सुरक्षा में चूक के चलते जो पीएम की रैली थी वो रद्द कर दिया गया।
रद्द कर दी गई। और उसके साथ ही यहाँ आपको बताते कि गृह मंत्रालय ने भी एक्शन लिया है, पंजाब सरकार से रिपोर्ट मांगी है। साथ ही साथ जो जेपी नड्डा है उन्होंने भी अब बयान दिया है कि कांग्रेस को डर है और इसीलिए ही पीएम की इस रैली में बाधा डाली गई है। देखिए कुछ तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं कि जब इस काफिले को, पीएम के काफिले को इंतजार करना पड़ा तो उसकी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। हालांकि इसके बाद से जो उनकी रैली होनी थी फिरोजपुर में उसको रद्द कर दिया गया है। पंद्रह से बीस मिनट ये पूरा काफिला, पीएम का काफिला इस फ्लाईओवर पर रुका रहा और जिसके बाद से जो रैली है PM Modi की जो फिरोजपुर में होनी थी उसे रद्द कर दिया गया, इस कार्यक्रम को रद्द कर दिया गया। और यहाँ सुरक्षा चूक देखी गई है, बड़ी सुरक्षा में चूक है। PM Modi देश के प्रधानमंत्री को यहाँ फ्लाईओवर पर 15 से 20 मिनट इंतजार करना पड़ा, आखिर क्या कारण है? अब इसके लिए भी पंजाब सरकार से जवाब मांगा गया है गृह मंत्रालय की तरफ से। 15 से 20 मिनट फ्लाईओवर पर पीएम का ये काफिला रुका रहा। बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी है। पंजाब में PM Modi की सुरक्षा में चूक नहीं है तो क्या है, जब एक पीएम के काफिले को 15 से 20 मिनट तक यहां फ्लाईओवर पर रुकना पड़ा है। पंजाब में PM Modi की सुरक्षा में चूक देखी गई है, जिसके बाद से जो दौरा था उनका वो रद्द कर दिया गया है। जो रैली उनकी होनी थी फिरोजपुर में उसे पूरी तरीके से रद्द कर दिया है, जिसके बाद से अब जेपी नड्डा ने भी ये बयान दिया है कि कांग्रेस डरी हुई है, इसीलिए पीएम के जो रैली है उसमें इस तरीके की बाधा डाली गई है, क्योंकि जो जो काफिला इस रैली के लिए निकला था उसमें काफी देर हुई, जिसके बाद से इस रैली को भी रद्द कर दिया गया। यानी कि फिरोजपुर की जो रैली होनी थी वो रद्द कर दी गई है। पीएम का जो पंजाब दौरा होना था वो पूरी तरीके से रद्द कर दिया है। तो सुरक्षा कारणों की वजह से ये रैली रद्द की गई है, ये दौरा रद्द किया गया है। पंजाब में PM Modi की सुरक्षा में भारी चूक देखी गई है। तो इसके बाद से अब पंजाब सरकार से जवाब भी मांगा जा रहा है। गृह मंत्रालय ने पंजाब सरकार से रिपोर्ट मांगी है और पूछा है इस रिपोर्ट में कि आखिर क्या कारण रहे कि प्रधानमंत्री को फ्लाईओवर पर 20 मिनट इंतजार करना पड़ा, उनके काफिले को इंतजार करना पड़ा, क्योंकि इस इस इंतजार की वजह से जो रैली होनी थी फिरोजपुर में उसे रद्द कर दिया गया। जो पंजाब दौरा था PM Modi का वो रद्द करना पड़ा। तो बड़ी जानकारी इस वक्त आपके टेलीविजन स्क्रीन पर, कुछ तस्वीरें भी इंडिया न्यूज आपको दिखा रहा है इस काफिले के दौरान कि जब काफिले को इंतजार करना पड़ा 15 से 20 मिनट फ्लाईओवर पर, वो तस्वीरें आप देख पा रहे हैं कि किस तरह से जो सुरक्षा गार्ड है, जो पुलिस है, वहां तैनात है। क्या कारण रहे, हालांकि ये जवाब जरूर मांगा गया है गृह मंत्रालय की तरफ से पंजाब सरकार से, और रिपोर्ट मांगी गई है कि एक रिपोर्ट बना के दीजिए कि क्या कारण रहे जिसकी वजह से जो काफिला है उसे इतना देर इंतजार करना पड़ा। तो बता दें कि PM Modi की सुरक्षा में चूक जो है वो देखी गई है पंजाब के अंदर, जहां पंजाब का जो दौरा था PM Modi का अब उसे रद्द कर दिया गया है। फिरोजपुर में PM Modi की एक रैली होनी थी जहां तमाम जो तैयारियां हैं वो कर ली गई थी, जो लोग हैं वहां जुट गए थे, कार्यकर्ता पहुंच गए थे, लेकिन क्योंकि काफिला इतना देर तक इस फ्लाईओवर पर रुका रहा तो सुरक्षा के चलते सुरक्षा को देखते हुए इस रैली को रोकना पड़ा, रद्द करना पड़ा, जिसके बाद से कई सवाल खड़े हो गए हैं पंजाब सरकार की तरफ। यहां आपको बता दें कि अब जेपी नड्डा ने भी कहा है कि कांग्रेस शायद डर गई है और इसी डर की वजह से ये जो रैली में बाधा डाली गई है, जो जो काफिले को इतना इंतजार करना पड़ा है, वो कांग्रेस की तरफ से एक बाधा है जो कि डर की वजह से बाधा इस काफिले को लेकर डाली गई है। तो बड़ी जानकारी इस वक्त की यहां आपको बता दें कि अब गृह मंत्रालय ने पंजाब सरकार से रिपोर्ट तलब की है और कारण मांगा है, जवाब मांगा है कि आखिर क्या वजह रही कि PM Modi के काफिले को इतना देर फ्लाईओवर पर इंतजार करना पड़ा है, क्योंकि उसकी वजह से फिरोजपुर में जो रैली होनी थी वो रद्द कर दी गई है। पंजाब में जो दौरा होना था PM Modi का वो रद्द कर दिया गया है। यहां बता दें बड़ी जानकारी इस वक्त की।